नमस्कार, प्रतिपक्ष संवाद पर आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं मीनाक्षी रजत। उत्तराखंड एक ऐसा प्रदेश जो अपनी शिक्षा और संस्कृति के लिए प्रसिद्ध है और जब बात शिक्षा की होती है तो बात हल्द्वानी की एपीएस स्कूल की भी होनी चाहिए। एपीएस स्कूल किस लिए होनी चाहिए? क्योंकि ये कैंपस सात एकड़ में फैला हुआ है। बावजूद इसके यहाँ पर हरियाली इतनी है कि बच्चों का मन मोह लेती है। यहाँ पर बच्चों को नैतिक शिक्षा भी दी जाती है और नैतिक मूल्य भी सिखाए जाते हैं। लगभग डेढ़ साल बाद कोरोना काल के बाद स्कूल जब खुले हैं तो बच्चों के मन में क्या है, स्कूल को लेकर के वो क्या सोचते हैं और दोस्तों से मिलकर कितना खुश हैं, आपको सब कुछ दिखाएंगे। एपीएस के कुछ बच्चे हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि आखिरकार पढ़ाई का माहौल क्या है, क्योंकि लंबे समय के बाद स्कूल खुले हैं, ऐसे में बच्चों के मन में उत्साह भी है अपने दोस्तों से मिलने का। बहुत वक्त बाद आप लोगों के स्कूल खुल रहे हैं, स्कूल आकर के कैसा लग रहा है, दोस्तों से मिलकर कैसा लग रहा है खासकर?
इतने टाइम के बाद हम मिल रहे हैं तो बहुत खुशी हो रही है। बहुत टाइम से घर में बैठ के बोर हो गए थे तो स्कूल आके बहुत एंजॉय करा।
अच्छा, और पढ़ाई को लेकर के क्या हाल है, पढ़ाई कैसी चल रही है?
पढ़ाई is like कि हम पहले भी ऑफलाइन ऑनलाइन हमारा चलता ही था स्कूल का और बहुत अच्छे से हमारी जो स्कूल है हमें ऑफलाइन भी उनने पढ़ाया है और ऑफलाइन तो पढ़ा ही रहे हैं, ऑनलाइन भी पढ़ाया है। तो हमें अभी इतना प्रॉब्लम नहीं हुआ है जितना आप या कोई भी सोच रहा होगा कि ऑनलाइन बच्चों का नहीं हो पाया, बट हमने ऑनलाइन भी कवर किया है एंड ऑफलाइन भी हम बहुत अच्छे से कवर कर रहे हैं।
अच्छा, आपकी दोस्त का कहना है कि जैसे ऑफलाइन है, ऑनलाइन है, हमने बहुत अच्छे से पढ़ा है। तो मैं आपसे जानना चाहती हूँ मज़ा किस में आता है, यहाँ स्कूल में आकर के या फिर जो अभी तक घर में मस्ती चल रही थी उसके बीच में पढ़ाई चल रही थी वैसे?
ऑब्वियसली ऑन ऑफलाइन में ज़्यादा मज़ा आता है बिकॉज़ टीचरों से ज़्यादा इंटरेक्शन हो पाता है हमारा। बट ऑनलाइन की जो बात है <laughs> वो एक्चुअली जो सबको पता है वो ऑफलाइन की नहीं है, हम थोड़ा सिंसियर भी रहते हैं उसमें। तो ऑफलाइन में टीचर्स हमें बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ देते हैं जो ऑनलाइन में नहीं हो पाती हैं, वो सभी बच्चों को पता है। तो ऑफ ऑफलाइन ज़्यादा अच्छा था।
टीचर्स कैसे हैं, आप उनके साथ अच्छे से मिक्सअप हो पाते हैं? क्योंकि पढ़ने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है हम अपने टीचर्स को समझे, वो हमारी बातों को समझे, तो ऐसा माहौल मिल पाता है स्कूल में?
जी, ऐसा मिल पाता है क्योंकि सारे टीचर्स हमसे प्रॉपर्ली इंटरेक्ट कर पाते हैं और हमारे साथ बहुत फ्रेंडली हैं, तो इसलिए हम भी उनके साथ प्रॉपर्ली इंटरेक्ट कर पाते हैं और एक फ्रेंडशिप बॉन्ड है उनके साथ हमारा, so they are really nice.
Okay, और कौन सी क्लास में पढ़ते हो आप?
इलेवेंथ।
इलेवेंथ में, तो मतलब अभी आप टेंथ को पास करके आए हैं। टेंथ में बहुत ज़्यादा डर होता है बच्चों के मन में कि बोर्ड है, कैसे पढ़ाई होगी, और फिर कोरोना में स्कूल भी नहीं खुल रहे थे, तो उस वक्त कैसे आपके स्कूल ने आपकी तैयारी करवाई?
स्कूल में पढ़ाया अब जितना पढ़ा सकते हैं ऑनलाइन, बाकी ट्यूशन वूशन लगा के ही हुआ ज़्यादातर तो।
ट्यूशन से और स्कूल ने जो ऑनलाइन क्लासेस हुई उसके थ्रू, राइट?
हाँ हाँ।
और आप बताओ मुझे कि जब आप स्कूल आ रहे हो तो आप क्या चाह रहे हो कि कोरोना जल्दी से ख़त्म हो, स्कूल बस खुले रहें?
हाँ, बस जल्द से ख़त्म हो और हम रोज़ स्कूल आते रहें।
स्कूल आना अच्छा लगता है?
हाँ, बिल्कुल।
हाँ, दोस्तों से मिलके खुशी हो रही है अब?
बहुत ज़्यादा।
अच्छा, तो अब स्कूल में आप जैसे आए हो, यहाँ पे जो आपको माहौल मिल रहा है, जो डेढ़ साल से हम मिस कर रहे थे, उसको लेकर के कितना अंतर रहा? डेढ़ साल आप स्कूल नहीं आए, फिर आ रहे हो।
एक्चुअल में तो ऐसा है जैसे मतलब कोविड की वजह से हमें स्कूल तो बंद करने ही पड़ रहे थे पर स्कूल स्कूल के बिना अच्छा तो किसी को नहीं लग रहा होगा और वैसे भी सबके स्कूल बंद थे और अब स्कूल खुल गए हैं तो अब स्कूल में सेफ्टी का भी ध्यान दे ही रहे हैं तो फिर अच्छा लग रहा है सब।
हाँ, बेहद ज़रूरी है कि जब आप स्कूल आ रहे हैं तो कोरोना के नियमों का भी पालन करें। तो दोस्तों से मिलना ज़रूरी है, लेकिन थोड़ा सा माहौल भी बनाए रखना।
अ, दोस्तों से मिलना भी ज़रूरी है बट कोरोना की जो गाइडलाइंस आ रखी हैं गवर्नमेंट के हिसाब से, वो हमारे स्कूल बहुत अच्छे से फॉलो कर रहे हैं और हम भी फॉलो कर रहे हैं। जो टीचर्स की गाइडलाइंस हैं हमारे डायरेक्टर सर, उन्होंने बहुत अच्छे से मेंटेनेंस किया है बट दोस्तों से मिलना उतना इम्पोर्टेंट नहीं है जितना गाइडलाइंस को फॉलो करना है सो।
चलो पढ़ाई की बातें बहुत हो गई, अब थोड़ा खेल कूद की बातें कर लेते हैं। किस तरीके का गेम अच्छा लगता है, इंडोर या आउटडोर?
आउटडोर ऑफ कोर्स सब कोई हाँ सब।
आउटडोर। तो कौन सा गेम आपका फेवरेट है यहाँ पे?
हम गर्ल्स यहाँ पे ज़्यादातर वॉलीबॉल प्रेफर करते हैं और बॉयज़ फुटबॉल तो।
अच्छा, तो मतलब वॉलीबॉल कोर्ट वगैरह सब कुछ है आपके स्कूल में?
हाँ हमारे स्कूल में लाइक हम लोग के लिए सब कुछ फैसिलिटीज़ हैं। हम ज़्यादा से ज़्यादा हम जितना आउटडोर खेल सकते हैं, जितने स्पोर्ट्स होते हैं दूसरे स्कूल्स एज़ कंपेयर हमारे स्कूल में सबसे ज़्यादा चीज़ें हमें अवेलेबल हैं। तो हम बहुत खुश हैं कि हमारे स्कूल हम, हमें इतना सब कुछ फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करती है।
तो लड़कियां तो बहुत खुश हैं कि उनके स्कूल में काफ़ी गेम्स है और उन्हें खेलने में काफ़ी अच्छा लगता है। अब लड़कों से भी एक बार पूछ लेते हैं, गेम्स किस तरीके के गेम्स पसंद आते हैं आपको?
मुझे तो क्रिकेट और फुटबॉल खेलने में काफ़ी रुचि है।
और स्कूल में ये सारी चीज़ें हैं?
हाँ, स्कूल में हमें हमेशा क्या कहते हैं हमारी चीज़ें अगर जैसे फुटबॉल में हमेशा हवा भरी हुई अच्छे से मिलती है। क्रिकेट बॉल्स अगर हमें सब कभी खो जाती हैं तो वो हमेशा समय पे वापस भी आ जाती हैं और हमारे ग्राउंड हमेशा एकदम अच्छी घास कटी रहती है और जो हमारे स्कूल
अच्छा, क्रिकेट पसंद है तो कोच वगैरह भी होते हैं?
हाँ, हमारे टीचर्स हमें सिखाते हैं, वो हमारे साथ खेल के सिखाते हैं हमें और क्या कहते हैं हमारे रेगुलर स्कूल्स भी होते हैं जैसे कभी कभार ऐसा होता है बाकी स्कूलों में कि स्पोर्ट्स के पीरियड दूसरे टीचर ले लेते हैं, पर हमारे यहाँ स्पोर्ट्स के लिए
स्पेशली स्पोर्ट्स टीचर हैं आपके यहाँ, राइट?
स्पोर्ट्स टीचर हैं और स्पोर्ट्स के स्कूल को इम्पोर्टेंस दी जाती है कि स्पोर्ट्स के स्कूल में स्पोर्ट्स ही होता है, कभी कोई दूसरा टीचर नहीं लेता सब्जेक्ट वाइज़।
तो A.P.S स्कूल क्या है, इसके बारे में आपने खुद यहाँ पर पढ़ने वाले बच्चों से सुना। उनका कहना है कि वो स्कूल आकर के काफ़ी खुश हैं और कोरोना की जो गाइडलाइन है उनका भी लगातार पालन कर रहे हैं, साथ ही दोस्तों से मिलकर खुश हैं और यहाँ का जो माहौल है एपीएस का, जो वो अपने बच्चों को देते हैं, उससे भी वो बेहद खुश हैं।
APS न केवल शिक्षा के क्षेत्र में अव्वल है बल्कि प्रकृति को संरक्षण देने में भी अव्वल है। आपको मेरे पीछे एक पेड़ दिख रहा होगा और इस पेड़ पर जो घोंसले बने हैं वो आपने बाजार में देखे होंगे। इनकी खासियत मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर फिन वीवर ने अपने घोंसले बनाए हुए हैं। फिन वीवर एक ऐसी चिड़िया है जो कि अब रेयर स्पीसीज में आती है और ये उत्तराखंड में भी बमुश्किल मिलती है, लेकिन इस विद्यालय में ये आपको अधिक संख्या में देखने को भी मिलेगी। APS शिक्षा के क्षेत्र में आए दिन नए आयाम लिख रहा है। ये शिक्षा के क्षेत्र में ही उत्कृष्ट नहीं है बल्कि संस्कृति को सहेजने में भी उत्कृष्ट है। अगर आप भी बच्चों के एडमिशन के बारे में सोच रहे हैं तो आपके लिए APS एक अच्छा विकल्प साबित हो सकता है। फिलहाल मेरे साथ इतना ही। देखते रहिए प्रतिपक्ष संवाद। नमस्कार।